पेंशनधारी का केवाईसी करते हैं तो इस तरह का स्लिप उनको निकाल कर दे दीजिए।
क्योंकि ये रहने
के बाद इनको याद रहता है कि कब हमको केवाईसी करवाना है, नहीं तो उनका भी रुपया रुक सकता है।
टाइम पे केवाईसी करवा लें, हाय दोस्तों,
कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि ठीक ही होंगे। दोस्तों आज ये बाबा आया हमारे पास, जिसका पेंशन आज पाँच छः महीने से रुक गया है। इनको केवाईसी करवाना है और पूछते हैं इनसे कि कब से इनका रुपया रुका हुआ है, कितना दिन हो गया रुपया नहीं मिला है इनको। कितना दिन से रुपया नहीं मिले?
हाँ।
कितना दिन से रुपया नहीं मिले?
करीब हवे आठ दस दिन, ये आठ दस महीना से बंद छै।
आठ दस महीना से बंद है।
हाँ।
और इसका घर आमगाछी गांव है, जो कि अररिया जिला में पड़ता है। आप लोगों का भी घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनको पेंशन मिल रहा है तो वो टाइम पे केवाईसी करवा लें, नहीं तो उनका भी रुपया रुक सकता है। चलिए दोस्तों, दिखाते हैं आपको लाइव इनका केवाईसी करके।
चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। हम आ चुके हैं लैपटॉप के स्क्रीन में। सबसे पहले हम मोजिला फायरफॉक्स को ओपन करेंगे और सर्च बार पे टाइप करेंगे elabharthi, और ऊपर में जो लिंक है सबसे पहले उस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो नंबर जो लिंक है इस पे केवाईसी होगा, अभी इस पे बंद है, इस पे नहीं हो रहा है तीन नंबर पे, तो दो नंबर पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद login with digital Seva connect, हम इसमें कनेक्ट करेंगे क्योंकि हमारे पास सी एस सी I D है, हम एक वी एल ई है, कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम इसके पास आधार है, आधार नंबर डालेंगे। चलिए हम आधार नंबर को फिल कर लेते हैं। चलिए हम आधार नंबर को फिल कर चुके हैं। अब यहाँ सर्च पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद ये उसका पूरा खुल के आ चुका है। अब यहाँ पे हम सारा डिटेल डालेंगे। यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देंगे, अगर मोबाइल नंबर नहीं है किसी का रहता है पहले से तो उसको छोड़ देना है। चलिए हम फटाफट मोबाइल नंबर डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं मेल जो है रहने देना है। यहाँ पे वार्ड नंबर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए हम फटाफट फिल करते हैं, उसके बाद आगे बताएंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल कर दिए, यहाँ पे वार्ड नंबर सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे डेमोग्राफिक ऑथ पे हम क्लिक करेंगे। दोस्तों इसका पूरा डाटा क्लियर है, सही सही ले लिया। अब go to for biometric authentication पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे हम चेक मार्क पे चेक मार्क कर लेंगे। उसके बाद हमारे पास जो डिवाइस है उस वो डिवाइस आ गया। स्टार टेक चलाते हैं हम, क्योंकि ये अच्छा काम करता है। मोरफो से कहीं हम अच्छा ही समझते हैं, इसीलिए हम स्टार टेक चलाते हैं। तो सिंपली हम इस पर टिक कर देंगे। उसके बाद कैप्चर बायोमेट्रिक डाटा पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद इसका फिंगर लगाएंगे।
अब फिंगर लगाओ, अंगूठा दो।
हाँ। अंगो।
हाँ हाँ, भले भले, हाँ।
चलिए चलिए दोस्तों, यहाँ पे इसका फिंगर कैप्चा हो गया है। अब यहाँ पे ऑथेंटिकेट now पे हम क्लिक करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, के वाई सी सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल का पॉपअप आ गया है। हम इस पर ओके कर देंगे और फिर हम इस पर आधार नंबर डालेंगे। आधार नंबर फिल करने के बाद हम सर्च पे क्लिक कर देंगे और अब हम पेमेंट करने वाले हैं। गो फॉर पेमेंट पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे C S C I D वगैरह मेरा पहले से ले लिया है। यहाँ पे पाँच रुपये इसका कटने वाला है चार्ज। और यहाँ पे फी पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपना पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद वैलिडेट पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद पिन पूछेगा, हम पिन डाल देंगे फिर से। उसके बाद पे पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है इनका के वाई सी। अब हम इसको ये वाला जो है निकाल कर इनको देंगे स्लिप को। चलिए फटाफट प्रिंट आउट कर लेते हैं इसको। इसमें प्रिंट आउट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। कंट्रोल प्लस पी दबाइएगा, ये प्रिंटर पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से प्रिंट करके इसको निकाल लेंगे। चलिए हम प्रिंट करके निकाल लेते हैं। चलिए दोस्तों, फाइनली इस बाबा का के वाई सी कर दिए हैं।
दोस्तों इस अंकल जी का के वाई सी कर चुके हैं हम, उसके हाथ में ये पेपर है। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोग कोई भी अगर किसी भी पेंशनधारी का के वाई सी करते हैं तो इस तरह का स्लिप उनको निकाल कर दे दीजिएगा, क्योंकि ये रहने के बाद इनको याद रहता है कि कब हमको kyc करवाना है। बहुत सारा वीएलई क्या करता है, आता है दुकान पे kyc कर देता है और ऐसा स्लिप देता नहीं है, क्योंकि पेंशनधारी को बहुत दिक्कत हो जाता है, उनको पता नहीं चलता है कि हमें kyc कब करवाना है। अगर ऐसा पेपर दे देंगे आप उसको निकाल के, जिसको रिसीविंग बोलते हैं, तो उनको जो है ना कब kyc करवाना है ये पता चल जाता है, ठीक है ना। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो है रिसीविंग ज़रूर देंगे पेंशनधारी को, जिस जिनका भी kyc अगर करते हैं आप लोग। चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।